नमस्कार, आज हम सीखेंगे single leg chakrasana, मतलब एक पाद चक्रासना। आइए तो फिर शुरू करते हैं। अगर आपने chakrasana का नॉर्मल वाला वीडियो नहीं देखा होगा तो आप ऊपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हो। अब नॉर्मली स्टार्ट करते हैं। chakrasana करने से पहले हम थोड़ा कंधरासन करेंगे, जिससे chakrasana करने में आसानी होगी। अब दोनों हाथ नेक के बाजू में, इनहेल अप, धीरे धीरे हाथ आपके पैरों के डायरेक्शन में ले जाने की कोशिश करेंगे, जिससे बैलेंस बनाने में आसानी होगी। अब धीरे धीरे लेफ्ट लेग को ऊपर उठाने की कोशिश करेंगे। होल्ड आपके कंफर्ट के हिसाब से करेंगे। अब सेम रिपीट करेंगे दूसरे लेग के साथ भी। स्लोली नीचे आने की कोशिश करेंगे। आगे देखेंगे इससे होने वाले फायदे और सावधानी। अब बात करते हैं फ़ायदों के बारे में। single leg chakrasana के प्रैक्टिस करने से हमारे बैक के मसल स्ट्रेच, स्ट्रेंथन और फ्लेक्सिबल होने में मदद मिलती है। हमारी अपर बॉडी स्ट्रेंथन करने में मदद मिलती है, जैसे कि रिस्ट, आर्म्स, शोल्डर और बैक के मसल्स। थायराइड के केस में इसे ज़रूर करें। ब्लड सर्कुलेशन लेवल बढ़ाने में फ़ायदेमंद है। अब बात करते हैं सावधानियों के बारे में। अगर आपके किसी भी जॉइंट में इंजरी हो, जैसे कि wrist, shoulder, chest, ankle, knee, back etcetera, तो इसे ना करें। High blood pressure, low blood pressure, insomnia, heart problem के केस में इसे ना करें या ट्रेनर के निगरानी में प्रैक्टिस करें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। अगर आप इस चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे लेटेस्ट videos की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। अगर आपको कोई शंका या सुझाव हो तो नीचे मुझे कमेंट कीजिए और इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।